हेलो पीपल और PCA की सेकंड वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमने फर्स्ट वीडियो के अंदर PCA का फिजिकल सिग्निफिकेंस समझा था कि PCA करने से अपने फीचर्स पर क्या असर आता है उन फीचर्स में और dimensionality reduction किस तरह से किया जा सकता है। ये सारी बातें मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताई हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो उसका लिंक यहाँ आई बटन पे दे दिया गया है, आप जाके उसे पहले देखिए क्योंकि उसके अंदर कोई मैथमेटिक्स नहीं है। आप आराम से PCA के बारे में सब जानकारी हासिल कर सकते हैं। और कमाल की बात यह है कि आज हम कोडिंग करेंगे PCA की, और क्योंकि हम ऐसी एरा के अंदर जी रहे हैं जहाँ पे सब चीज़ें लगभग प्री इम्प्लीमेंटेड हैं, ओके, तो हमें ज़रूरत नहीं है कि हम PCA स्क्रैच से इम्प्लीमेंट करें। बट मैं अप्रिशिएट करूंगा अगर आप स्क्रैच से इम्प्लीमेंट करें। उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा कि PCA को स्क्रैच से इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं। बट आज के लिए आज के लिए हम PCA को इनबिल्ट फंक्शंस जो sklearn लाइब्रेरी हमें देती है उनका इस्तेमाल करके हम PCA करेंगे। बट फिर भी मैं आपको PCA के कुछ स्टेप्स बता देता हूँ कि PCA को अगर हम बाय स्क्रैच करें तो क्या-क्या स्टेप्स हमें फॉलो करने पड़ते हैं। सबसे फर्स्ट, आपको अपने डेटा का जो मीन है उसको जीरो करना है। तो सिंपल है कि हर कॉलम के मीन लेके उसी कॉलम से माइनस कर देना है और हर कॉलम का मीन वहां से जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट, हमें सिंपल अपने कॉलम्स के बीच में कोरिलेशन मैट्रिक्स बनाना है या जो भी आप उसको बोल सकते हैं कोवेरिएट मैट्रिक्स बनाना है और उस कोवेरिएट मैट्रिक्स के आइगन वेक्टर्स निकालने हैं। फिर पूरी की पूरी मैट्रिक्स जो हमारे पास थी ऑलरेडी, जो ओरिजिनल डेटा सेट की है, उस ओरिजिनल डेटा सेट को उन सभी आइगन वेक्टर्स पर प्रोजेक्ट करना है। That's all. ये पूरा का पूरा PCA होता है। समझ में नहीं आया होगा, सीधी सी बात है, इसलिए हम सीधा कोड पे शुरू करते हैं और जब हम स्क्रैच के अंदर PCA करेंगे तब हम इसको और अच्छे से समझेंगे। हमें एक डेटा सेट की जरूरत थी तो मैंने यहाँ पे scikit-learn dot data set से ही एक डेटा सेट मांग लिया है जो है लोड ब्रेस्ट कैंसर। वैसे इनके पास काफी सारे डेटा सेट्स होते हैं। अगर मैं इसको बैक स्पेस करूँ और यहाँ पे टैब दबाऊँ तो मेरे को काफी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ से आप इन सबको सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कौन सा बेसिकली डेटा सेट चाहिए। ब्रेस्ट कैंसर मुझे इस टॉपिक के लिए बेस्ट लगा क्योंकि इसके अंदर थर्टी फीचर्स हैं, तो थर्टी फीचर्स का PCA करके उसको रिड्यूस करना, और मैं अगर आपको एंड पॉइंट बताऊं तो मैंने केवल दो फीचर्स में सेम एक्यूरेसी हासिल करी जो थर्टी फीचर्स में मिलती है। तो मुझे ये वाला डेटा सेट काफी अच्छा लगा और इसलिए मैं इसके ऊपर पूरा का पूरा ये प्रोसेस करूंगा। सेकंड, हमारे पास import matplotlib dot pyplot as plt, आप जैसे मर्जी इंपोर्ट कीजिए, numpy and pandas। Then हमें ब्रेस्ट कैंसर डेटा सेट को लोड कराना है, तो सिंपल हमने एक फंक्शन कॉल कर दिया लोड ब्रेस्ट कैंसर फंक्शन, और ये पूरी की पूरी ब्रेस्ट कैंसर डेटा सेट की ऑब्जेक्ट इस वेरिएबल में डाल देगा।
इससे फ़ायदा ये होगा कि हमारे पास एक डिक्शनरी आ जाएगी और उस डिक्शनरी के अंदर हमें टारगेट नेम्स, डेटा और टारगेट एरे ये सारी चीज़ें मिलेंगी। तो मैंने फिर अलग अलग वेरिएबल्स दे दिए इन सब चीज़ों को, तो breast cancer data set dot target से टारगेट्स मिल जाएंगे, जो टारगेट एरे है हमारे पास। अभी यहाँ पे नीचे दिखाता हूँ। Breast cancer data set dot target names से मेरे को टारगेट के नेम्स मिलेंगे जिनमें हमें क्लासिफिकेशन करना है बेसिकली। और breast cancer data set dot feature name से जो 30 के 30 डिफरेंट फीचर्स हमें इस डेटा सेट में गिवन है वो सब मिलेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास, मैंने शेप ऑफ डेटा प्रिंट कराई है, तो हमारे पास 569 रोज हैं और जिसके अंदर 30 कॉलम्स हैं, ये 30 डिफरेंट फीचर्स हैं और पूरी पूरी एरे कुछ ऐसी दिख रही है। ये numpy एरेज हैं, pandas की डेटा फ्रेम नहीं है, तो अभी इनको आप numpy एरेज की तरह ही लीजिए। नेक्स्ट हमने टारगेट की एरे देखी, तो टारगेट विल बी एब्सोल्युटली, क्योंकि हमारे हमें एक ही चीज प्रिडिक्ट करनी है, एक ही कॉलम प्रिडिक्ट करना है, तो उसके अंदर केवल रोज होंगी। 569 रोज का हमारे पास ये टारगेट एरे है और टारगेट एरे के अंदर जीरो और वन की वैल्यूज है। बेसिकली प्रॉब्लम बाइनरी क्लासिफिकेशन की है, आपको मैलिग्नेंट और बेनिग्न सेल्स के बीच में ये क्लासिफिकेशन करना है, तो इसलिए मैलिग्नेंट फॉर जीरो यूज किया गया है और बेनिग्न फॉर वन यूज किया गया है। सिंपल। यहाँ से फिर फीचर नेम्स हैं, तो फीचर नेम्स ये सारे के सारे फीचर नेम्स हैं, mean radius, mean texture, mean perimeter और ऐसी ही बहुत सारी चीजें। तो आप पढ़ना चाहें तो पढ़िए, इनकी वैसे हमें इस समय कोई जरूरत नहीं है। नेक्स्ट मैंने अपनी एरेज को एक pandas डेटा फ्रेम में कन्वर्ट कर दिया, तो सिंपल डेटा मैंने दिया अपना, जो मेरे पास ये वाली पूरी एरे है five six nine rows and thirty columns की, ये मैंने यहाँ पे दे दी। और कॉलम्स के नेम मैंने सिंपल फीचर की जो ये फीचर नेम्स की एरे थी वो पास कर दी कॉलम्स के एट्रीब्यूट में, तो मेरे पास कैंसर डेटा के नाम से एक डेटा फ्रेम बन गया। यहाँ तक अगर आपको सब समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ से मुझे चेक करना था कि मेरे फीचर्स किस टाइप के हैं, क्योंकि अगर वो न्यूमेरिकल फीचर्स होंगे तभी मैं कोरिलेशन मैट्रिक्स बना सकता हूँ। अगर वो न्यूमेरिकल फीचर्स नहीं हुए तो मैं कोरिलेट मैट्रिक्स नहीं बना सकता। तो इसलिए मैंने कैंसर डेटा डॉट इन्फो करा ये देखने के लिए कि जो सब फीचर्स हैं वो किस टाइप के, तो सबके सब फ्लोट 64 टाइप के हैं। इसका मतलब इनके बीच में कोरिलेशन मैट्रिक्स बना सकते हैं, हमें किसी को भी ड्रॉप करने की जरूरत नहीं है। अब जैसे अगर इनमें से कोई कैरेक्टर टाइप फीचर होता तो उसको आप ड्रॉप करते, क्योंकि कैरेक्टर जो न्यूमरल्स के बीच में किसी तरह का कोरिलेशन मायने नहीं रखता। यहाँ से आगे जाने के बाद मैंने एक हिस्टोग्राम देखा, ये देखने के लिए कि ये न्यूमेरिकल फीचर्स तो हैं बट इनके बीच का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, यानी इनके बीच में ऐसा तो नहीं है कि आ, कि एक पूरे कॉलम के अंदर सपोज 7.2 ही स्टोर्ड है। इस तरह के कॉलम्स हमारे लिए नॉइज बन सकते हैं, इस तरह के कॉलम्स हमारे लिए फालतू होते हैं, उनको पहले ही हटाना पड़ता है प्रोसेस से पहले। तो इसलिए हिस्टोग्राम चेक करना बहुत जरूरी है कि किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो रखी है वैल्यूज। तो यहाँ पे मैंने सारे के सारे फीचर्स के ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं हिस्टोग्राम के। तो मीन रेडियस के अंदर वैल्यूज का डिस्ट्रीब्यूशन ठीक ठाक है, हम यहाँ पे थ्री से लेके अंदाजन देखना पड़ेगा हमें यहाँ पे थ्री से लेके थर्टी तक वैल्यूज हैं हमारे पास, तो ठीक है, इसके बीच में काफी अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे दिख रहा है। दस से लेके चालीस तक मीन टेक्सचर के अंदर भी है और इसी तरह का डिस्ट्रीब्यूशन सबके अंदर भी है। कुछ हमें काफी नैरो है बट उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम कुछ डिस्ट्रीब्यूशन है, ऐसा नहीं कांस्टेंट वैल्यूज हैं यहाँ पे हमारे पास, तो ठीक है, हमें कोई फीचर हटाने की भी जरूरत नहीं है। और ये वाली बात वैसे मैं ना ही बताता तो चलता, क्योंकि डेटा सेट साइकिट लर्न दे रही है आपको और ये डेटा सेट्स काफ़ी क्लीन होते हैं, तो इनमें इस तरह की गलतियाँ नहीं मिलती हैं। डेली लाइफ के डेटा सेट्स में गलतियाँ मिलती हैं काफ़ी, तो ज़रा ध्यान रखने की ज़रूरत वहाँ पे है। यहाँ से अब हमें करना है PCA का काम शुरू। तो PCA का फंक्शन कॉल करने से पहले जो मेन काम है वो ये है कि आपको डेटा को सेंट्रलाइज करना है। सेंट्रलाइज करने के लिए हर कॉलम, हर फीचर का मीन निकाल के उसी फीचर में से उसको माइनस कर देंगे, तो जो उस फीचर की वैल्यूज हैं जीरो के अराउंड आ जाएंगी और मीन आ जाएगा हमारा जीरो। उसको करने का क्या तरीका है, तो सिंपल मैंने अपने data सेट का पहले कॉपी बना लिया और उसको अलग डेटा सेट डिक्लेयर कर दिया, ताकि ओरिजिनल के अंदर कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि नोटबुक्स के अंदर ये सारी प्रैक्टिसेस बहुत ज़रूरी है। फिर mean is equals to cancer data dot mean से मैंने हर कॉलम का एक मीन फाइंड कर लिया कि मीन, जैसे ये वाला कॉलम है हमारा मीन रेडियस, तो मीन रेडियस का मीन है सपोज 14, मीन टेक्सचर का है 2, मीन पेरीमीटर का है 2, तो एक एरे आ जाएगी जिसके अंदर सभी फीचर्स के मीन स्टोर्ड होंगे। नाउ हमने सिंपल एक फॉर लूप चलाया for I in feature names. सबसे पहले हम बिना ट्रांसफॉर्म किए, बिना उनको मीन के अराउंड किए प्रिंट करा के देख रहे हैं कि इनिशियली हर फीचर का मीन क्या है। फिर हमने उस फीचर में से उसी फीचर का मीन माइनस कर दिया और फिर हमने दोबारा प्रिंट कराया कि अब उस फीचर का मीन क्या है। तो अगर आप इस सेल को रन करें, वैसे मैं पूरी नोटबुक ऊपर से नीचे तक एक बार रन कर देता हूँ। अगर आप उस सेल को रन करेंगे तो आपको दिखेगा कि जो हमारे पास मीन्स हैं सारे के सारे वो इस तरह से वेरी हो गए हैं। पहले मीन 14 था, बाद में जीरो हो गया, पहले 19 था, बाद में जीरो हो गया, पहले फिर 91 था, फिर जीरो हो गया। तो हर कॉलम अब सेंट्रलाइज्ड है, सब कॉलम्स का मीन अब जीरो के अराउंड है। नेक्स्ट हमें कोरिलेशन मैट्रिक्स बनाना है, तो इस सेल को रन करने पे कोरिलेशन मैट्रिक्स कैलकुलेट हो जाएगी और उसको प्लॉट करने के लिए हम seaborn लाइब्रेरी का इस्तेमाल करेंगे, जिसके अंदर S N S dot heat map function से वैल्यूज के एम्पलीट्यूड से, फॉर एग्जांपल किसी को किसी सेल में जीरो वैल्यू स्टोर्ड है तो वहाँ पे डार्क कलर आ जाएगा या लाइट कलर आ जाएगा, और किसी में वन वैल्यू स्टोर्ड है तो वाइस वर्सा वहाँ पे डार्क और रेड कलर आ जाएगा। तो मैं इस सेल को रन कर दूंगा तो मेरे पास एक कोरिलेशन मैट्रिक्स प्रिंट होगी। अगर अगर आप इसको ध्यान से देखें तो मीन रेडियस जो है वो खुद से तो कोरिलेट करेगा ही, बाकी मीन रेडियस मीन पेरीमीटर से जो थर्ड कॉलम है इसका उससे काफी ज्यादा कोरिलेशन में है। और इस डेटा सेट की खास बात यह है कि इसमें काफी सारे फीचर्स जो हैं वो आपस में लगातार कोरिलेशन में है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि लास्ट में हमारे पास बहुत कम फीचर्स बचेंगे, क्योंकि काफी सारे फीचर्स आपस में कोरिलेशन में है, तो फीचर रिडक्शन करना थोड़ा आसान है इस डेटा सेट के ऊपर।
आगे अब यहाँ से हम PCA लगा सकते हैं क्योंकि हमारा डेटा मीन के अराउंड सेंट्रलाइज्ड है। एक गलती जो बहुत लोग करते हैं, बहुत लोग मैंने देखा है करते हुए, कि वो मीन के अराउंड पहले डेटा को करते हैं और फिर उसका स्टैंडर्ड डेविएशन वन लाने के लिए उसको उसके स्टैंडर्ड डेविएशन से भी डिवाइड कर देते हैं। प्लीज ऐसा ना कीजिए, क्योंकि जो PCA है वो काम ही उसको, वो तो पकड़ता ही स्टैंडर्ड डेविएशन है ना। कोई फीचर उसका स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, उसका डेविएशन कितना है, उसका वेरिएंस कितना है, उसको देखते ही तो वो पता लगाएगा कि कौन सा फीचर बेटर है और कौन सा फीचर बेटर नहीं है। तो अगर आप सब फीचर्स का स्टैंडर्ड डेविएशन इक्वल कर देंगे तो कैप्चर ही क्या करेगा। तो ऐसा काम बिल्कुल मत कीजिए, आपको केवल मीन के अराउंड करना है उसे, उसका स्टैंडर्ड डेविएशन छेड़ना ही नहीं है, डेविएशन वैसा ही रहने दीजिए। तो यहाँ पे मेन काम हमारा शुरू होता है from sklearn dot decomposition import PCA। तो यहाँ पे हमने PCA क्लास इंपोर्ट कर ली है और PCA का एक इंस्टेंस बना दिया है जिसमें नंबर ऑफ कंपोनेंट्स में हमने 0.99 पास करा है। देखिए ये वेरिएबल बहुत काम का है, मैं आपको बताता हूँ कैसे कैसे इसको आप यूज कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे सपोज से 95 एंटर करूँ तो 0.95 का मतलब है कि PCA जितने भी कंपोनेंट दे रहा है, PCA वैसे 30 कंपोनेंट देगा आपको, पूरे पूरे 30 कंपोनेंट्स ही आपको निकाल के देगा, क्योंकि 30 डिफरेंट फीचर्स हैं। तो 30 जितनी फीचर्स होती हैं उतने ही PCA कंपोनेंट देता है, बट जो फर्स्ट कंपोनेंट होता है उसके अंदर सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन आती है, ठीक है। वैसे अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा हो तो एक एग्जांपल ऐसा लीजिए कि आप एक कोडर हैं, या आप छोड़िए क्योंकि कोडर के साथ गलत काम होने वाला है। राहुल एक कोडर है, ठीक है, और कोडर्स को जरूरत किसकी होती है, अपने ब्रेन की और अपने हाथों की, <clears throat> ठीक है। तो राहुल के पैरों की हमें जरूरत नहीं है तो हमने उसके पैर काट दिए, पर अब भी वो कोडिंग तो कर ही सकता है, अपना काम कर सकता है, तो इसलिए अब भी राहुल काम का है। ऐसे डेटा सेट के साथ है, पूरे डेटा सेट की जरूरत नहीं है, हमें कुछ पोर्शन हटा देने हैं तब भी डेटा सेट बिल्कुल वैसा ही काम करेगा, या बहुत ही पॉइंट में फर्क आएगा उसकी परफॉर्मेंस में, बट लमसम सेम रहेगा। तो PCA हमें वही कर, PCA से हमें वही करना है, PCA से हमें वो फालतू कंपोनेंट्स हटा देने हैं जिनकी हमें जरूरत नहीं पड़ने वाली। तो PCA यही कैलकुलेट करता है कि in decreasing order, in decreasing order her component की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है, पहली बात। तो नंबर ऑफ कंपोनेंट्स में अगर हम 0.95 पास करें तो ये उतने नंबर ऑफ कंपोनेंट्स आपको रिटर्न करेगा जिनके अंदर ओरिजिनल डेटा सेट का 95% इंफॉर्मेशन स्टोर्ड हो गया है। ओके, 95% इंफॉर्मेशन स्टोर्ड हो गया है। अब जैसे अगर मैं यहाँ पे नंबर ऑफ कंपोनेंट्स 30 पास करूँ तो इसको अगर मैं प्रिंट करा के देखूँ तो अगर अभी आप यहाँ पे ध्यान से देखना, आपके पास पूरे 30 डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स आएंगे। और यहाँ पे मैं इन ग्राफ को समझाता हूँ। PCA ने आपको 30 डिफरेंट principal components निकाल के दिए हैं। अब एक एक कंपोनेंट आप ध्यान से सीखिए क्या है इसमें। अगर आप PCA वन को ध्यान से देखें तो उसके अंदर वैल्यूज माइनस थाउजेंड से फोर थाउजेंड के बीच में है, ठीक है। PCA टू को आप ध्यान से देखें तो माइनस सिक्स हंड्रेड से एट हंड्रेड के बीच में है। और PCA थ्री को ध्यान से देखें तो माइनस हंड्रेड से थ्री हंड्रेड के बीच में है। क्या बताना चाह रहा हूँ मैं आपको यहाँ पे, अगर आप ध्यान से देखें तो PC1 में जो प्रिंसिपल कंपोनेंट वन है उसके अंदर वेरिएंस ज्यादा है, ज्यादा बड़ी रेंज के अंदर वैल्यूज हैं। फिर PCA टू में PC1 से कम रेंज में है, PC3 में PC2 से भी कम रेंज में है, और यही रेंज नीचे घटती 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 PC30 तक आते आते केवल माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू के बीच रह गई है। तो PC30 को तो आप सिंपल हटा ही सकते हैं, क्योंकि ऊपर के कंपोनेंट्स के अंदर इतना ज्यादा वेरिएंस है तो इस वाले फीचर की जरूरत ही नहीं है, उन्हीं के अंदर सबसे ज्यादा इंफॉर्मेशन है, इसको भी आप हटा सकते हैं। ऐसे कितने सारे आप हटा सकते हैं। चलो देखते हैं कि किस तरह से हटाएं। अगर आप नंबर ऑफ कंपोनेंट्स में एक इंटीजर नंबर पास करते हैं तो उतने नंबर के कंपोनेंट से आपको देगा। जैसे वन दिया, वन अगर आपने यहाँ पास करा तो केवल एक कंपोनेंट निकल के आएगा। मैं कर करके दिखाता हूँ आपको। अगर आपने यहाँ पे वन दे दिया तो आपको केवल एक कंपोनेंट रिटर्न कर देगा, जैसे ये कर दिया इसने पहला कंपोनेंट। अगर यहाँ पे आपने टू डाल दिया तो दो कंपोनेंट निकाल के दे देगा, और अगर आपने यहाँ पे दस डाल दिया तो दस कंपोनेंट निकाल के दे देगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो दस कंपोनेंट इसने यहाँ पे निकाल के दे दिए। बट अगर आप एक इंटीजर नहीं, एक फ्लोट नंबर पास करते हैं जो वन से छोटा है, तो ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव से, तो इसका मतलब होता है कि आप PCA से मांग रहे हैं कि मुझे उतने नंबर ऑफ कंपोनेंट निकाल के दे दो जिनमें ओरिजिनल डेटा सेट का 95% इंफॉर्मेशन आ जाए। तो मैंने यहाँ पे प्रिंट करा तो अरे बाप रे, 95% इंफॉर्मेशन तो एक ही कंपोनेंट के अंदर आ गई है। तो इसका मतलब आपको बाकी सारे 29 फीचर्स की तो कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है, आप केवल एक फीचर से अपना काम कर सकते हैं। थोड़ा सुनने में अजीब लग रहा होगा, एक ऐसा मॉडल जो केवल एक फीचर से इंफॉर्मेशन लर्न करेगा और एक टारगेट वेरिएबल को ट्रेन कर लेगा। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, PCA ने बात बोली है तो सच होनी चाहिए क्योंकि मैथमेटिक्स कभी झूठ नहीं बोलती। तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपको प्लॉट करके दिखाता हूँ कि किस तरह से PC1 में टारगेट्स का डिस्ट्रीब्यूशन है। तो हम जानते हैं हमारा टारगेट वेरिएबल है जीरो और वन। तो अगर आप ध्यान से देखें तो PC1 बता रहा है कि जब PC1 यानी इस प्रिंसिपल कंपोनेंट के अंदर जो वैल्यूज हैं वो 500 से ऊपर जा रही हैं, जब वो 500 से ऊपर जा रही हैं, यहाँ पे 500 है कहीं ना कहीं, तो जब वो 500 से ऊपर जा रही हैं तो इस चीज की प्रोबेबिलिटी लगभग लगभग 100% है कि वो वैल्यूज क्लास जीरो के लिए ही हैं, क्योंकि यहाँ पे क्लास वन का कोई वेरिएबल, कोई डॉट बना ही नहीं, तो ये वाली वैल्यूज केवल क्लास जीरो के लिए हैं। आपको समझ में आ रहा है? ठीक है। अगर वैल्यूज 500 से कम है और माइनस फाइव हंड्रेड से ज्यादा है, यानी इस रेंज में माइनस फाइव हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में, तब इस चीज की प्रोबेबिलिटी कहना मुश्किल है कि वो क्लास जीरो से है या क्लास वन से है, क्योंकि इस रेंज के बीच में सर सारी की सारी वैल्यूज है, वन भी है और क्लास जीरो भी है। बट हाँ, माइनस फाइव हंड्रेड से कम जाने पे ये बात की हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि वहां पे केवल एक वन प्रेजेंट है।
तो आपको एक चीज समझ में आ गई कि अगर हम इफ एल्स भी लगाएं, मशीन लर्निंग ना लगाएं, तो माइनस फाइव हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के बीच में हमें कोई वैल्यू चूज करनी है और उससे कम की वैल्यूज को हमें वन बोल देना है, उससे ज़्यादा की वैल्यूज को हमें ज़ीरो बोल देना है। और यहाँ पे भी आपको लगभग सेवेंटी परसेंट की एक्यूरेसी मिल जाएगी, ठीक है। बट हम सेवेंटी परसेंट का क्या आचार डालेंगे, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करना है, टेस्ट करना है हमने कि हमारे ओरिजिनल डेटा सेट के अंदर जो रिजल्ट्स आएंगे और जो हमारे PCA के जो फीचर्स निकल के आए हैं उससे जो रिजल्ट आएंगे उनमें क्या फ़र्क आता है। तो मैंने टेस्टिंग का साइज पॉइंट थ्री परसेंट रखा है, जो कि बहुत ज़्यादा है। आप चाहे तो इसको पॉइंट टू करके अपना काम कर सकते हैं। और रैंडम स्टेट फोर्टी टू वो सब आपको पता है। X train, Y train, Y test, Y, Y train, ये सब सिंपल सी चीज़ें हैं। तो मैं इस सेल को सिंपल रन कर देता हूँ। रन कर दिया। अब क्लासीफायर के तौर पे मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ ग्रेडियंट बूस्टिंग क्लासीफायर, जो sklearn डॉट एनसेम्बल क्लास के अंदर मिलता है हमें ग्रेडियंट बूस्टिंग क्लासीफायर। और इसका मैंने एक इंस्टेंस बनाया सी एल एफ के नाम से, और इस इंस्टेंट को मैंने इस इंस्टेंस को मैंने फिट करा है एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन में। अब एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन क्या थे? एक्स ट्रेन यहाँ पे है सर और वाई ट्रेन यहाँ पे है। एक्स ट्रेन के अंदर जो स्प्लिटिंग हुई है वो किसके बीच हुई है? जो new data, new data contains the principal components. तो principal components का स्प्लिट वाई ट्रेन और एक्स ट्रेन के अंदर प्रेजेंट है। परफेक्ट। तो यहाँ पे जो क्लासीफायर बना है पहला, ये क्लासीफायर मैंने बनाया है for classification based on components by PCA. Perfect. और यहाँ से जो सेकंड क्लासीफायर मैंने बनाया है C L F one, one का मतलब आप समझ गए, वन मतलब सबसे पहले वाला। तो वन का मतलब यही है कि जो हमारे पास इनिशियली सारे फीचर्स थे उनके अंदर मैंने क्लासिफिकेशन करी। यहाँ पे मतलब तीस फीचर्स का तीस फीचर्स के ऊपर बेस्ड क्लासिफिकेशन होगा और इस क्लासीफायर के अंदर केवल एक फीचर्स के एक फीचर का यूज करके क्लासिफिकेशन किया जाएगा। इसको मैं रन कर देता हूँ। क्लासिफिकेशन हो गया है, प्रिडिक्शन सेव हो गई है। Prediction for PCA based classification is in predictions variable और predictions for original data set based classification is on predictions underscore variable. तो मैंने इन सबको प्रिंट करा है। अब यहाँ पे इस चीज का इस्तेमाल करके काफी हैंडी फंक्शन है क्लासिफिकेशन रिपोर्ट। तो क्लासिफिकेशन रिपोर्ट का आप इस्तेमाल कीजिए और अपना काम फटाफट खत्म कीजिए। क्लासिफिकेशन रिपोर्ट बताती है कि PCA बेस्ड क्लासीफायर की एक्यूरेसी पॉइंट एट सेवन है, यानी एटी सेवन परसेंट है। और जो हमारे पास ओरिजिनल डेटा सेट है उस क्लासीफायर के ऊपर बेस्ड एक्यूरेसी zero point nine nine six percent है, या सॉरी नाइन्टी सिक्स परसेंट है। पहला थॉट तो ये आएगा क्या है PCA बेकार है, PCA से 87% एक्यूरेसी आई है और वैसे तो हमारी 96% एक्यूरेसी आ गई है। बेकार इसलिए है क्योंकि मैंने जो आपको चीज दिखाई है वो बेकार है अभी तक। अब यहाँ से आप एक बात ध्यान से सोचिए, मतलब किसी ने अगर आपको बोला है कि पॉइंट नाइन फाइव नंबर यहाँ पे जनरली इस्तेमाल होता है, तो आप जनरली जनरल वाले केस में आ गए ना, आप तो बिल्कुल उस जगह पे जा चुके हैं जहाँ पे जो ज्यादातर लोग कर रहे हैं। इसी वेरिएबल में थोड़ी छेड़खानी अगर आप कर लेना, जैसे अगर मैं यहाँ पे नाइन सिक्स कर दूं ये काफी बड़े बड़े चेंजेस हैं सर, मतलब 96 परसेंट, 95 से 96% आप पूरा 1% वेरिएंस और लेना चाह रहे हैं अपने ओरिजिनल डेटा का, तो बहुत बड़ी चीज है ये। 97 मैंने यहाँ पे कर दिया, तब भी मेरे को फर्स्ट PCA के अलावा जरूरत नहीं है किसी की, यानी हम मेरा जो पहला प्रिंसिपल कंपोनेंट है उसके अंदर ऑलरेडी 97% इंफॉर्मेशन स्टोर्ड हो चुकी है। और अगर मैं यहाँ से 8 पे जाऊँ, 98 करूँ, तो भी 98% इंफॉर्मेशन तो पहले ही कंपोनेंट के अंदर है। अब आप बोलोगे 98% इंफॉर्मेशन तो पहले ही कंपोनेंट के अंदर है, बची हुई 2% से क्या होगा? बहुत कुछ होगा। अगर मैं यहाँ पे 99 कर दूं तो मेरे को दो कंपोनेंट्स मिलते हैं। अगर मैं यहाँ पे 99 कर दूं तो मेरे को दो कंपोनेंट्स मिलते हैं। अब एक, आप एक खुद बात बताइए, आपके पास एक CSV फाइल थी, एक तरह से CSV फाइल ही है, जिसके अंदर 30 डिफरेंट फीचर्स की इंफॉर्मेशन थी। उसकी मेमोरी बहुत ज्यादा थी जो स्टोर, जो वो स्टोर होने के लिए ले रही थी। बट आप एक कॉलम से एक और कॉलम बढ़ा देंगे बस। अगर आप 99% इंफॉर्मेशन ओरिजिनल डेटा सेट की ले लें तो वो केवल दो प्रिंसिपल कंपोनेंट्स में स्टोर हो जाएगी। तो क्यों ना यही कर लें, जब हमारे को 99% information by using only two principal components मिल रही है, तो वाई गो फॉर 95%, हम 99% यूज कर लेते हैं। तो अब मेरा अनुमान है कि जब क्योंकि मैंने 99% इंफॉर्मेशन उठा ली है तो शायद अब मेरा काम आसानी से हो जाएगा। तो मैंने इसको उठाया और अब मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको दिखाता हूँ। मैं इन लाइंस को अनकमेंट करूंगा और इनको कमेंट कर दूंगा, और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि PC1 और PC2 की हेल्प से एक कैसा डिस्ट्रीब्यूशन हमें मिला है। तो अगर आप ध्यान से देखें, इधर एक्स एक्सिस पे PC1 है और इधर वाई एक्सिस पे PC2 है। तो PC1 और PC2 के इस प्लॉट में हमें पता चल रहा है कि जो मैलिग्नेंट सेल्स हैं उनकी प्लॉटिंग कुछ इतने एरिया के अंदर हो चुकी है, और जो बेनिग्न सेल्स हैं उनकी प्लॉटिंग कुछ इस एरिया के अंदर हो चुकी है। अगर आप यहाँ पे एक सिंपल SVM भी प्लॉट कर देना तो वो भी अच्छी एक्यूरेसी दे देगा आपको, पर कोई बात नहीं, हमें तो अपने पुराने मॉडल्स को ही टेस्ट करना है। तो यहाँ से वही पुरानी बात, सारा ट्रेन ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करा, इसी के ऊपर फिर क्लासीफायर फिट कर दिया। बट इस बार ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो हमारे पास नया PCA हम यूज कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हम दो फीचर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। पिछली बार हम केवल एक ही का इस्तेमाल कर रहे थे। अब यहाँ पे मेन चीज आने वाली है, हमें रिपोर्ट चेक करनी है। तो पुरानी रिपोर्ट एक बार ध्यान में रख लेते हैं। 87% एक्यूरेसी थी पुराने PCA के अकॉर्डिंग और 96% एक्यूरेसी थी ओरिजिनल डेटा सेट के अकॉर्डिंग। अगर मैं अब की बार इसको प्लॉट करूं तो देखिए आप क्या हुआ, 95% एक्यूरेसी है PCA के अकॉर्डिंग और 96% एक्यूरेसी है हमारी पुराने डेटा डेटा सेट के अकॉर्डिंग। इस ये इंटरेस्टिंग नहीं है, काफी इंटरेस्टिंग है। आपने 99% इंफॉर्मेशन पहली बात तो केवल दो फीचर्स में स्टोर करा दी और उन फीचर्स को यूज करके आपको 95% एक्यूरेसी भी मिल गई। इससे बेहतर क्या होगा, है ना। और यहाँ पे मैंने ये एक कंफ्यूजन मैट्रिक्स प्लॉट करी, तो अगर आप इसको ध्यान से देखें तो कुछ फर्क नहीं है खास, केवल यहाँ पे एक चीज का फर्क है, ओनली वन, कि यहाँ पे फोर है, मतलब एक बार वन को गलती से जीरो प्रेडिक्ट कर दिया है हमारे मॉडल ने, और यहाँ पे थ्री है। तो यहाँ पे हमारे जो PCA बेस्ड क्लासिफायर है उसने एक गलती ज्यादा करी है, केवल एक गलती ज्यादा करी है original database based data set based classifier से। तो आई थिंक दोस्तों आपको PCA समझ में आया होगा कि किस तरह से मैंने 30 डायमेंशंस को घटा के केवल दो बना दिया। पहले एक बनाया था, फिर काम मुझे अच्छा नहीं लगा तो मैंने दो बना दिया। तो PCA का इस्तेमाल आपको ऐसे ही करना है, ठीक है। और ये बहुत अच्छा hyperparameter ट्यूनिंग का एग्जांपल आपने यहाँ पे देखा कि हम किस तरह से इस नंबर को चेंज करके, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स को वेरी करके एक ऐसी principal कंपोनेंट्स की सेट उठा सकते हैं जिससे हमारा काम बिल्कुल ओरिजिनल डेटा सेट जैसा हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखो ना, मतलब हम इस ब्रेस्ट कैंसर डेटा सेट को तो विजुअलाइज भी नहीं कर सकते, तीस फीचर्स हैं इसके अंदर, हमने केवल दो फीचर्स इसको विजुअलाइज भी कर लिया। तो why not use PCA? Okay, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और नेक्स्ट वीडियो के बारे में टॉपिक आप मुझे बता दीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में कि आपको अब यहाँ से क्या समझना है या मैं क्या समझूं और फिर आपको समझाऊं, क्योंकि मैं भी हर चीज़ नहीं जानता हूँ। मैं इन चीज़ों के लिए काफ़ी रिसर्च करता हूँ ताकि मेरे मुँह से कुछ गलत ना निकले और आपको गलत इन्फॉर्मेशन ना मिले। बाकी PCA का एक नया वर्जन है जिसको हम रोबस्ट PCA बोलते हैं और वो 2011 के अंदर एक रिसर्च पेपर में पब्लिश हुआ है। तो उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा। और रोबस्ट PCA आउटलायर्स को इग्नोर करने में एक्सपर्ट है, मतलब ये PCA बहुत मात खा जाएगा अगर आपके डेटा सेट के अंदर आउटलायर्स प्रेजेंट हो। तो इस एल्गोरिथम का इस्तेमाल करते हुए ध्यान रखना है कि आउटलायर्स ना हो डेटा सेट के अंदर, उनसे आपका डेटा सेट फ्री रहना चाहिए। बट रॉबस्ट PCA के अंदर ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती। तो रॉबस्ट PCA किस तरह से काम करता है, उसकी मैथमेटिक्स में ऐसा क्या चेंज किया गया कि हमारा एल्गोरिथम इतना बेटर हो गया, उसके बारे में भी मैं बात करूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching people.